साथियों, मैं प्रवेंद्र प्रताप सिंह, राष्ट्रीय संयोजक शेडूल कास्ट फेडरेशन नई दिल्ली। आज देश के अंदर में एक चौतरफा विरोध एनआरसी को लेकर के चल रहा है। भारतीय जनता पार्टी की सरकार एनआरसी को आधार पर सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट लागू करना चाहती है, एनपीआर लागू करना चाहती है। दोस्तों, सरकार का कहना है कि 1971 के पहले जिनके पास में डॉक्यूमेंट होंगे पढ़ाई लिखाई से ज़मीन से संबंधित, उन्हीं लोगों का नाम एनआरसी की लिस्ट में आएगा। मैं सरकार को बताना चाहता हूं कि 1970 के अंदर में देखा जाए तो देश की साक्षरता दर दर जो है मात्र 34 परसेंट थी। इसका मतलब 1970 के अनुसार छियासठ परसेंट लोग देश के निरक्षर लोग थे, अनपढ़ लोग थे। तो उन अनपढ़ और निरक्षर लोगों के पास में डॉक्यूमेंट कहां से आएंगे? आज 2020 के अंदर में अगर देखा जाए तो वो 24 परसेंट है, यानी कि देश में 31 परसेंट लोग निरक्षर हैं, उनके पास में पढ़ाई लिखाई से संबंधित कोई डॉक्यूमेंट नहीं उपलब्ध है। साथियों, जमीन की जहां तक बात करें तो देश में 30 करोड़ लोग भूमिहीन हैं, ऐसा भारत की संसद में अरुण जेटली जी ने मुद्रा योजना लागू करते वक्त बताया था। तो भूमिहीन लोगों के पास में जमीन का एक टुकड़ा भी नहीं है, उनके पास में दस्तावेज कहां से होगा, वो कहां से डॉक्यूमेंट लेके आएंगे? देश के अंदर में एक करोड़ सत्तर लाख लोग बेघर हैं, ऐसा मेरा आंकड़ा नहीं है, ऐसा सरकार का सर्वे करने वाली जो संस्था है एनएसएसओ नाम की, उस, उसने आंकड़ा दिया है। जो लोग फुटपाथ पर अपना जीवन यापन करते हैं, फुटपाथ पर अपनी जिंदगी व्यतीत करते हैं, वहीं अपने बच्चों को जन्म देते हैं, वहीं खुले आसमान के नीचे मर जाते हैं। उनके पास में ना कोई पढ़ाई का दस्तावेज उपलब्ध है, ना ही उनके पास में किसी प्रकार का कोई ज़मीन का टुकड़ा उपलब्ध है। तो आखिरकार वो कहाँ से इनको कागज़ उपलब्ध कराए? साथियों, कितनी भयंकर बात है कि 15 करोड़ लोग विमुक्त और घुमंतु लोग हैं जो इस देश में निवास करते हैं। आपने बहुत सारी जातियों के नाम सुने होंगे, कालबेलिया है, नट है, बेड़िया है, भोपा जाति के लोग हैं, जिन पर एक किसी भी प्रकार का कोई डॉक्यूमेंट उपलब्ध नहीं है। और अभी तो आपने कुछ दिन पहले अखबारों में खबर सुनी होगी, इस देश के अंदर में किस प्रकार से भूखमरी से लोग जो मर रहे हैं।
तमिलनाडु के अंदर में एक सलेम शहर है, वहां पर एक प्रेमा नाम की 31 वर्षीय महिला ने, जिसके तीन बच्चे हैं, भूख से तड़पते हुए अपने बच्चों को देखते हुए अपने सर के भरी जवानी में बाल मुंडवाए और डेढ़ सौ रुपये में बेच करके वो अपने बच्चों के लिए खाना लेके आई। लेकिन इसके बावजूद भी ये बेशर्म सरकार एनआरसी के आधार पर सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट लागू करना चाहती है, एनपीआर बनाना चाहती है। ये काला कानून है, ये काला दस्तावेज है एक तरीके से भारत के इतिहास में अभी तक। ये भारत के मूल निवासियों को विदेशी घोषित करने का काम इस देश में हजारों साल पहले आए हुए जो घुसपैठिए लोग हैं, जो खुद विदेशी लोग हैं, वो हमारे लोगों को S C S T OBC के लोगों को विदेशी घोषित करना चाहते हैं। इसको लेकर के बामसेफ के राष्ट्रीय अध्यक्ष और बहुजन क्रांति मोर्चा के राष्ट्रीय संयोजक आदरणीय वामन मेश्राम साहब ने राष्ट्रव्यापी स्तर पर जो भारत बंद का ऐलान किया है, उस भारत बंद के ऐलान में हम लोग पूरी जी जान से समर्थन करते हैं। राष्ट्रीय संयोजक शेडूल कास्ट फेडरेशन होने के नाते मैं इस बंद में पूरी तरीके से पुरजोर समर्थन करता हूं और इसके साथ साथ में पूरे देश भर में तहसील स्तर पर, जिला स्तर पर, कमिश्नरी स्तर पर, राज्य स्तर पर और राष्ट्रीय स्तर पर जो भी डॉक्टर बाबा साहब अंबेडकर के नाम पर संगठन चल रहे हैं, उन सभी संगठनों के राष्ट्रीय अध्यक्ष, अध्यक्षों से, महासचिवों से मैं अपील करता हूं कि वे लोग भी इस काले दस्तावेज के विरोध में, सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट के विरोध में, एनआरसी के विरोध में अपना समर्थन जाहिर करें और पूरी तारीख से, पूरी पूरी तरीके से भारत बंद में अपना ऐलान करें। ऐसे मैं आप सभी लोगों से अनुरोध करता हूं। धन्यवाद।
समाज की महत्वपूर्ण घटनाओं की जानकारी के लिए MNTV को सब्सक्राइब करें और साथ ही साथ बेल आइकन को दबाएँ ताकि आपको हर महत्वपूर्ण जानकारी मिलती रहे।